और दोस्तों कैसे हो आप लोग, मैं आप सभी को वेलकम करता हूं आपके favourite YouTube channel JR tutorials में। यार मैं हूं गौरव मुंद्रा, जो आपको पढ़ाता है दोस्तों एसपी, ओसीएम एंड इकोनॉमिक्स, ठीक है। हाँ क्या कह रहे हो? अरे बच्चा कह रहा है सर मैं आपके चैनल पे पहली बार आया हूँ, कुछ बता तो दो। अच्छा अच्छा ठीक है, चलिए मैं बताता हूँ। पहले आपका हम स्वागत करते हैं। भाई कोई माला लाओ यार भाई के लिए अपने, है ना, ठीक है। चलिए सुनिए, हम दोस्तों क्या करते हैं यार, हम एजुकेशन रिलेटेड वीडियोस प्रोवाइड करते हैं। इफ बाई चांस बच्चों आप इकोनॉमिक्स या आप कॉमर्स के स्टूडेंट नहीं हो ना यार, तो क्या करना है आपको, रोना है? अरे नहीं, आपके लिए हम है ना। पूरे चैनल को चेकआउट करो, अगर आप साइंस के बच्चे हो तो जाके चेक करो, आपकी वीडियोस आपको मिलेगी, ठीक है। अगर आप छोटे बच्चे हो, है ना, कितने छोटे, बच्चा कह रहा है सर मुझे एकदम छोटा कर दो आप तो, अरे यार ये तो मेरे अब हाथ में नहीं है। लेकिन देखिए दोस्तों, आपको अगर पढ़ाई करनी है तो ये चैनल आपका पूरा साथ देगा। बाकी मेरे पुराने बच्चे चलो वापस आ जाओ। हाँ क्या कह रहे हो? बच्चा कह रहा है सर बहुत दिन हो गए, आप कुछ तो भूल रहे हो। अरे क्या भूल रहा हूं मैं, बताओ बताओ। बच्चा कह रहा है सर आप कुछ तंत्र मंत्र करते थे। अच्छा मंत्र की बात कर रहे हो, अपने चार मंत्र तुम वही कह रहे हो ना। अच्छा चलो चलो मेरे साथ बोलो, लाइक करना है वीडियो को, है ना, पूरे चैनल को भी लाइक करना है, शेयर करना है इस वीडियो को, हमारे सारे लेक्चर्स को दोस्तों, और सब्सक्राइब तो आपने कर रखा है यार, मुझे पता है, है ना। बच्चा कह रहा है सर नहीं किया था, अरे जल्दी कर यार। और आपको क्या करना है दोस्तों, फॉलो करना है। फॉलो किसको बेटा लोग, देखो यार हमारे सारे जो टीचर्स आपके लिए इतनी मेहनत करते, उनको जाके थोड़ा सा प्यार बांटो, है ना, और तुम्हारे भाई पे भी आप मतलब बांट सकते हो। चलिए ठीक है, चलिए अब कॉमर्स वाले बच्चे, हमारे इकोनॉमिक्स वाले बच्चे, चलो आ जाओ। कौन सा लेसन चल रहा है आज? बच्चा कह रहा है सर पीछे लिखा है लेसन नंबर सिक्स। अच्छा ठीक है, लेसन नंबर सिक्स। बच्चा कह रहा है सर इसका लेक्चर नंबर वन आ चुका है। अरे बिल्कुल आ गया है, क्या कर रहे हो आप, आपने लेक्चर नंबर वन नहीं देखा, क्या करते हो यार। जाओ पहले लेक्चर नंबर वन देखो, ठीक है दोस्तों, उसके बाद ये लेक्चर देखना है आपको। चलिए वैसे अभी मैं आपको बता दूं, ये लेसन का नाम जो है दोस्तों Population, कहाँ का, Population in India. तो दोस्तों लेक्चर नंबर वन में हमने क्या बात की थी, आप थोड़ा सा याद करते हैं। लेक्चर नंबर वन में दोस्तों हमने Population क्या होता है उसको समझा, हमारे इंडिया का Population का स्टेजेस को समझा। अरे कितना हलवा लेसन है यार ये। मैं आपको बताऊं दोस्तों, एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन बहुत रेयर बनता है, और इनफैक्ट जब हम ये लेसन को फिनिश कर देंगे ना, मैं आपको बता दूंगा कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आने वाला है। बच्चा कह रहा सर क्या बात कर रहे हो, भरोसा है ना भाई पे। चलो फिर पूरा वीडियो स्टार्ट टू एंड देखना है, ठीक है। चलिए बाकी अगर मैं आज के लेक्चर की बात करूं तो आज का लेक्चर तो अल्टीमेट हलवा है। बच्चा कह रहा सर क्या बात कर रहे हो, हाँ, लेकिन कोई भी बच्चा इस लेक्चर को मिस नहीं करेगा, क्योंकि देखिए अगर आपके जो एग्जामिनर्स है, जो भी आपके स्कूल वाले, राइट, कॉलेज वाले, ठीक है, बच्चा कह रहा सर बड़े हो गए स्कूल में नहीं हम, हाँ हाँ ठीक है कॉलेज में हो आप, ठीक है। तो देखो यार जो भी तुम्हारे कॉलेज में हो आप, जो भी हो, ठीक है, एक्स वाई जी कॉलेज का नाम है, बस खुश, बहुत अच्छी कॉलेज है आपकी, अभी और भी खुश। देखिए आपका एग्जाम था, अब देखिए अगर जो एग्जामिनर होगा ना, आपका जो इकोनॉमिक्स पेपर जो सेट करता है, वो सोचेगा यार ये जो बच्चे हैं ना बहुत मस्ती हो रहे हैं, इनकी बैंड तो मुझे लगानी पड़ेगी, किसमें लगाऊंगा, एग्जाम में लगाऊंगा। और बाई चांस अगर ये वाले लेक्चर से क्वेश्चन पिक हो गया ना, तो आपको सेल्फ स्टडी करते वक्त बहुत दिक्कत होगी। तो इसलिए मैं आपको ये सजेस्ट करता हूँ, अगर आप ये वाले टॉपिक आज के जो हम कवर करेंगे, अगर आप इसको लीव करना चाहते हो, मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा भाई लीव मत करो, तुम्हारे भाई को लेक्चर देखो, मैं जो भी समझा रहा हूँ ना, इसे आप अपने इंग्लिश में भी प्रेजेंट करके आ जाओ, वो भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, बहुत हो जाएगा, इनफ हो गया, ठीक है। तैयार हो एकदम? चलिए चलते हैं सीधा अब यहाँ पर थियरीज ऑफ Population ग्रोथ।
मतलब कि सर आप ये वो कहना चाहते हो जो बड़े बड़े इकोनॉमिस्ट होते हैं उन्होंने Population ग्रोथ पे कुछ अपना आकर ज्ञान दिया है। हाँ हाँ, उसे क्या कहते हैं दोस्तों, थियरीज कहते हैं ना। उन्होंने कुछ अपने मतलब बड़े लोग थे, कुछ बड़ा काम किया था इनने, इनको इकोनॉमिस्ट कहते हैं, है ना। इकोनॉमिक्स के सब्जेक्ट में इनको इकोनॉमिस्ट कहते हैं। जैसे कि वैसे पता है अगर कोई लॉ के फील्ड में बहुत बड़ा इंसान हो तो उसे जूरिस्ट कहते हैं। वो अपना आके लॉ लिखता है ना, लॉ सजेस्ट करता है तो उसे जूरिस्ट कहते हैं। चलिए थियरीज ऑफ Population ग्रोथ में हमारा जो पहला इकोनॉमिस्ट है इसका नाम है दोस्तों Malthusian theory of Population growth. कैसा नाम है यार इसका, ठीक है। चलिए अंकल जो है हमारे, इनका पूरा नाम क्या है दोस्तों, इनका नाम है थॉमस रॉबर्ट मैल्थस, ठीक है। कुछ काम आएगा? बिल्कुल काम में नहीं आएगा। चलिए यहाँ पे ये जो है अंकल क्या कहते हैं, according to him, according to him, तुम्हारा भाई नहीं कह रहा, अकॉर्डिंग टू हिम क्या है यहाँ पे, Population increases in geometric progression. बच्चा कह रहा है सर मैं जा रहा हूं, अरे क्या हो गया, आप इकोनॉमिक्स में भी ज्योमेट्री ले आए? अरे हम सर मैथ्स छोड़ के आए हैं। अरे टेंशन मत लो, ये फॉर्मूला नहीं बता रहा, ये सिर्फ अपना बात, और पूरा ध्यान दो यहाँ पे। ये क्या कहता है दोस्तों, जो Population है ना ये एक जीपी है, ये एक ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन है। अब याद करो जीपी को, मतलब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन को। बच्चा कह रहा है सर क्या कह रहे हो सर आप, ये याद नहीं करना सर। देखिए ये जो है ना हमारा जीपी जो है, जीपी थोड़ा सा याद करो, मैं चलिए मैं आपको बता देता हूँ। जीपी क्या होता था दोस्तों, वहां पे एक नंबर सीरीज होती थी ना, तो वो कैसा होता था, two four eight sixteen thirty two, ऐसे बीच में ऐसा लाइन वाइज नहीं होता, जैसे ये one two three four five six seven eight, ठीक है। तो वैसे इसको जीपी, हम एपी, ये नॉन मैथ स्टूडेंट के लिए, बाकी मैथ स्टूडेंट को तो पता ही है क्या सीन है, है ना। चलिए मेरे साथ आ जाओ वापस। तो ये क्या कहता है दोस्तों, ये जो इन, हमारे अंकल है ये कहता है कि यार ये जो Population है ना ये एक जीपी है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों Population पता है कैसे बढ़ता है, यहाँ पे Population ऐसे बढ़ता है जैसे कभी दो बॉर्न हो गए, कभी चार बॉर्न हो गए, मतलब सब मल्टीप्लाई पे मल्टीप्लाई हुए जा रहा है। लेकिन दोस्तों जब इन Population को, ये जब नए नए बच्चे हमारे देश में, हमारे दुनिया में आए हैं, इनको जीने के लिए क्या चाहिए होगा, फूड, खाना चाहिए होगा ना जीने के लिए। लेकिन जब हम खाने की बात करें किसी देश में या किसी भी एरिया में जब खाना जो बनता है दोस्तों, तो किस स्पीड में बनता है, एपी की स्पीड में। मतलब अगर दो लोग मतलब बॉर्न हुए दो इंसान, तो उसके लिए खाना जो है ना सिर्फ एक ही इंसान के लिए खाना बनाया गया। और जैसे जैसे मतलब ये कहना चाहता है पता है क्या, कि पता है हमारे देश में, हमारे दुनिया में लोग Population इतना सारा बढ़ रहा है, अरे बढ़ा तो सब ठीक है, उनको जीने के लिए खाना तो चाहिए रहेगा ना। तुम बच्चे पैदा करो नो इश्यूज, अरे लेकिन उनको खिलाने के लिए खाना भी तो बनाओ। यहाँ पे देखिए फूड सप्लाई, ये पहले इसने कहा कि Population जो है दोस्तों ऐसे तरह से बढ़ रहा है कि आप पूछो मत, लेकिन जब बात, बात आती है उनको खाना देने की तो एकदम स्लोली स्लोली बढ़ रहा है। ये हमारे अंकल ऐसा कहते हैं, बस खत्म। अब देखो दोस्तों कैसा ना, ये जीपी और ये एपी तुम्हें याद रखना है। अब बाई चांस यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आता है तो तुम्हें ऐसे लिखना है बस, according to him Population increases, ठीक है। हाथ के मार्क्स से देखो, मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं करता हूँ कि ये क्वेश्चन एग्जाम में आए, है ना, चांस ही नहीं है। लेकिन इफ आ गया तो हमें रोना नहीं है, हम JR Tutorials के बच्चे हैं। यहाँ पे आपने सीखा ना, मतलब सिर्फ ऐसे तरह से प्रेजेंट नहीं करना, ऐसे इसे डायग्राम बना के मत आ जाना, इसको अपने सिंपल इंग्लिश में लिखना, ठीक है। चलिए बाकी जो अंकल है और भी कुछ कहते हैं, आओ सुनते हैं क्या कह रहे हैं हमारे। ये कहते हैं दोस्तों, सेस Population इज इम्बैलेंस।
मतलब आप ही सोचो यार, Population इतना सारा, खाने के लिए सिर्फ इतना सा, हाँ इम्बैलेंस तो है यार, बिल्कुल इम्बैलेंस है। मतलब दोस्तों ये ये कहना चाहता है, जब आप अपने दोस्तों को पार्टी देने जाते हैं तो आपके साथ पूरी क्लास आ जाती है आपकी, अरे भाई का बर्थडे, भाई का बर्थडे, आधे लोग तो आपको जानते भी नहीं, लेकिन भाई पार्टी दे रहे हैं। लेकिन दोस्तों अब आपके जेब में कितने पैसे थे? पैसे थे आपके पास सिर्फ चार लोग के लिए, और आ गए चालीस लोग, अब क्या करोगे? बच्चा कह रहा सर भगा दूंगा। <laughs> अरे कैसा बात करता है, यहाँ पे ध्यान दे। तो ये क्या कहता है दोस्तों, सेज Population is imbalance, मतलब कि Population तो दिन भर दिन बढ़ते जा रहा है, लेकिन उनको खाना देने के लिए हमारे पास खाने की कमी है बहुत ज्यादा। अब ये जो अंकल है ना, यहां तक तो इनने सब कुछ सही कहा, अब पता है क्या कहते हैं, आओ बताता हूँ। ये कहते हैं कि हमारा जो नेचर है ना, हमारा नेचर, इसमें दोस्तों एक चीज होती है। बच्चा कह रहा सर कैसी चीज? ये होती है पॉजिटिव चेक और नेचुरल चेक। बच्चा कह रहा सर क्या बात कर रहा हूँ? हाँ हाँ सुनो, ये जो अंकल है हमारे, ये कहते हैं कि हमारे इसमें अब ये जो Population है ये इतना बढ़ रहा है, क्यों ना जो नेचुरल कैलेमिटी है इनको जाने दे, बोले ले जाओ ले जाओ, हमारा वैसे भी देश में, हमारे दुनिया में इतना Population है। ये कहता है, ये जो अंकल है ना दोस्तों, ये कहता है कि नेचुरल नेचुरल कैलेमिटीज आएगी, इनको अपने साथ में ले जाएगी, और जिस दिन ले जाएगी तब हमारे दुनिया में एक Population में बैलेंस देखने को मिलेगा। मतलब इन शॉर्ट ये कहता है कि जितना भी Population है ना दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि इसको बैलेंस किया जाए, अच्छा दस लोग हो, ठीक है दस लोग का खाना बनेगा, टेंशन ना लो। अगर आप ऐसा सुनना चाहते हो तो बाकी जो लोग हैं ना उनको नेचुरल कैलेमिटी के साथ भगा दो, मतलब कि अर्थक्वेक आए, आधे लोग गए, जय श्री राम ऊपर गए, मतलब आसमान में बुला लिया उनको, है ना। तो ये जो हमारा अंकल है, क्या नाम है इसका, थॉमस, थॉमस अंकल कहते हैं कि अगर Population बढ़ गया ना ज्यादा, एक काम करते हैं ना, क्यों ना आधे लोग को मार दे, क्या करेंगे जी के, <laughs> ऐसी बात करता है ये, ठीक है। तो थॉमस रॉबर्ट मैल्थस के ऊपर इनने कुछ ऐसी थियरी दी थी। अब देखो यार दोस्तों, तुम बोलोगे सर ये तो क्या बकवासी थियरी है, क्या एग्जाम में आएगा क्या? नहीं आएगा। देखो यार कोई चांस नहीं ये वाला क्वेश्चन एग्जाम में आए, लेकिन इफ आ भी जाए ना तो तुम्हें कुछ इस तरह से सिंपल इंग्लिश में अपने आप को लिखना है, इस आंसर को प्रेजेंट करना है, ठीक है। तुम इसको अगर ट्राई भी करते हो, थोड़ा सा भी सही लिखते हो कि एपीजीपी वाला पॉइंट लिख दिया या फिर आपने ये वाला पॉइंट लिख दिया ना दोस्तों, तो आपको पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। कोई बच्चा अगर स्ट्रेस ले रहा है सर ये तो याद नहीं होगा, अरे बहुत ईजी है, तो थोड़ा सेल्फ स्टडी कर मेरे भाई, ठीक है, समझ जाएगा अपने आप। चलते हैं दोस्तों अगली थियरी पे। ये थोड़ी सी ना, थोड़ी सी इंपॉर्टेंट है, तो मैं कहूंगा कि यार इस पे थोड़ा सा ज्यादा फोकस देंगे मेरे साथ, ठीक है। क्या नाम है यार, देखो, theory of demographic transition, theory of demographic transition, ठीक है दोस्तों। चलिए, ये किसने दिया था? ये दिया था AJ Cole and E M Hoover, ठीक है, कोई बात नहीं, नाम याद नहीं आ रहा, कोई बात नहीं, भूल जाओ, हम इसे याद नहीं करेंगे इसका नाम, ठीक है। तो ये दो, ये जो हमारे अंकल है अभी, क्या नाम है इनका, कोल, कोल नाम है इनका, ऐसा कैसा तो नाम रखती है यार ये। अकॉर्डिंग टू हिम, ये हमारे जो अंकल है क्या कहते हैं, country passes through three stages. बच्चा कह रहा है सर ये क्या कह रहा है, मतलब ये अंकल ऐसा कहना चाहता है कि अगर कोई देश है, जब आप उसके Population की बात करो तो कंट्री जो है ना तीन स्टेजेस में डिवाइडेड है। बिल्कुल बहुत सही पकड़े हो।
जिसमें दोस्तों ये क्या कहता है, पहला स्टेज, दूसरा स्टेज और तीसरा स्टेज अभी हम ये पढ़ने वाले हैं। एकदम क्लियर, कोई कोई चिल करो यार, बिल्कुल टेंशन ना लो, ये एकदम मतलब टाइम पास सा है यार। ये देखो तीन स्टेज है। फिर ये क्या कहता है दोस्तों, transition from high to low birth rates and death rates. देखो यार दोस्तों, डेथ रेट्स और बर्थ रेट्स पे बढ़ने जाने से पहले मैं आपको ये बोलना चाहूंगा कि आपको बर्थ रेट क्या होता है उसका मतलब पता समझता है क्या आपको बर्थ रेट क्या होता है? बच्चा कह रहा है सर नहीं, थोड़ा सा बता दीजिएगा। आइए एक मिनट यहाँ पे ध्यान दीजिएगा सारे के सारे बच्चे, मैंने आपके लिए उसके लिए भी एक चार्ट निकाल कर रखा था। जैसे देखिए दोस्तों, ये हमारे इंडिया का birth rate and death rate है। ईयर 1901 में इंडिया का बर्थ रेट कितना था? 49.2, ठीक है, देखने को मिल रहा है एकदम परसेंटेज की बात कर रहे हैं यहाँ पे। और डेथ रेट कितना था दोस्तों? 42.6, एकदम क्लियर, कुछ नहीं, ये सिर्फ ग्राफ पे आप ध्यान दो पूरा। लेकिन दोस्तों फिर 10 साल बाद क्या हुआ, यहाँ पे बर्थ रेट देखिए एज कंपेयर टू 10 साल पहले लोग पैदा हुए लेकिन थोड़े से कम, तो ये क्या हुआ, बर्थ रेट कैसे हो गया, गिर गया। यहाँ पे बर्थ रेट की परसेंटेज तो गिर गई, लेकिन दोस्तों डेथ रेट में भी लोग, बहुत सारे लोग हमें छोड़ के जाने लगे, है ना। ये चार्ट से मैं ये समझ में आ रहा है। अब बात करते हैं कुछ सालों की, बहुत साल बाद है ना, 2011 की बात करते हैं अभी। यहाँ पे बर्थ रेट देखो दोस्तों 20.97, मतलब कि लोग Population तो मतलब उसमें अपना साथ दे रहे हैं, अपना अपना एफर्ट्स ले रहे हैं सब लोग Population बढ़ाने का, लेकिन एज कंपेयर टू 1901 आज की डेट में इंडिया का Population जो दोस्तों 20.97 है, मतलब ठीक है। तो ये बर्थ रेट है। अब समझे, मतलब जिस साल में आपके देश में ज्यादा लोग आएंगे, ज्यादा लोग बॉर्न करेंगे, तो वो बर्थ रेट कुछ ऐसे दिखाएगा। और उसके साथ ही साथ दोस्तों जब कोई बॉर्न होता है तो आपको भी पता है कोई हमें छोड़ के जा रहा है। इनफैक्ट जब हम ये लेक्चर आपको देखेंगे, आप लोग देखोगे मुझे, है ना, तो इस वक्त भी ऐसा कुछ होगा कि कोई मतलब भगवान का then है कि ऊपर से कि कोई बच्चा जो है बॉर्न होगा, या फिर बस वही यार कोई हमें छोड़ के जाएगा। तो पता ही आपको ह्यूमन बीइंग है, वर्ल्ड ऐसे ही चलती है पूरी, है ना। तो ये आपको समझे, ये ग्राफ जो है बस ये बर्थ रेट डेथ रेट यही वाला कमाल है। अब ये जो हमारे अंकल है, क्या नाम है अंकल का, ये उवर, हाँ हाँ आओ सुनते भाई की बात। ये कहते हैं दोस्तों कि हमारा जो देश है ना, कोई भी देश हो, कोई भी, कोई भी, ठीक है, आओ पूरा फोकस मेरे पे, ये कोई भी देश हो दोस्तों, ये तीन स्टेज में डिवाइडेड है। चलो सर अभी फटाफट से स्टेज को कंप्लीट करते हैं। फर्स्ट स्टेज क्या है दोस्तों, पहला stage low growth of population. Word से कुछ समझ में आया? बच्चा कह रहे हैं हाँ सर, आप ये कहना चाहते हो कि यहाँ पे ना सर ऐसा वर्ड सुनने को तो लग रहा है कि यहाँ पे Population जो है, लोग जो बॉर्न हो रहे हैं वो थोड़े से कम है। आओ डीप में चलते थोड़ा सा, क्या कह रहा है ये, birth rate and death rate both are very high. क्या कह रहे हो दोस्तों, बोथ आर वेरी हाई, मतलब कि ये जो हमारे अंकल ये कहते हैं कि एक नेशन है ना, वहां पे स्टेज वन आता है। ये एक ऐसा स्टेज होता है जहां पे दोस्तों लोग पैदा तो बहुत सारे हो रहे, लेकिन कुछ ऐसा सिचुएशन आ गया बेचारा कि लोगों की मौत भी बहुत सारा हो रही, बहुत सारे डेथ आ रहे। क्यों, कभी सोचा ऐसा क्यों हो सक, क्यों होगा, मतलब ऐसा कोई रीजन आपके दिमाग में आया?
चलो मैं बताता हूँ। देखो आज से 100 साल पहले जाओ, अभी क्या चल रहा है, 2022 चल रहा है, तो आप 1922 में चले गए, ठीक है, एकदम कोई दिक्कत नहीं। 1922 में आपको भी पता होगा दोस्तों कितने सारे डिसीज आए थे, आपको भी पता है हमारे इंडिया पे कौन रूल करता था, हमें कब फ्रीडम मिला, राइट। तो 1922 में दोस्तों क्या होता था ना, काफी सारे लोगों ने अपनी लाइफ सेक्रीफाइस की है हमें फ्रीडम दिलाने के लिए, राइट। वहां पे उस टाइम दोस्तों ना तो टेक्नोलॉजी, ना तो टेक्नोलॉजी थी, ना ही हमारे देश के पास पैसा था। अगर हम हमारे देश से कंपेयर करें इस वाले पॉइंट को, फर्स्ट स्टेज, तो क्या लगता है आपको, क्या हमारे देश में भी ये वाला स्टेज आया होगा? अरे दोस्तों बिल्कुल आया होगा ना। ये देखो, birth rate and death rate both are high. Birth rate यानी कि क्या, बच्चे लोग जो है, मतलब जो जो न्यू बॉर्न बेबीज है हमारे देश में बहुत अच्छे लेवल पे बॉर्न हुए होंगे, हमारे देश में आए होंगे, हाँ ना, पूरी दुनिया में आए होंगे ऑब्वियसली। लेकिन दोस्तों डेथ रेट, ये यहाँ पे ये कहना चाहता है कि जब जब हमारे देश में कोई एक बच्चा पैदा होता था तो उसी साथ ही साथ किसी एक की डेथ भी होती थी, तो ये पॉइंट वो हमें दर्शाना चाहता है, ठीक है। तो ये क्या नेक्स्ट पॉइंट पे क्या कहता है ये अंकल हमारे, ये कहते हैं कि जो भी अनडेवलप्ड कंट्रीज है ना उसमें ये स्टेज आ चुका है। तो याद करो अभी नाइन सौ साल पहले आज से, ठीक है सर याद कर लेते हैं, मतलब वो वाला पीरियड कह रहे हो जब हम पे इंग्लैंड या जो भी मतलब सीन है रूल करती थी हमारे इंडिया पे, तो क्या उस टाइम सर ये स्टेज हमारे देश में आया था? बिल्कुल आया था, क्योंकि आपको भी पता है हमारे कितने सारे जवान लोग जो है एकदम हमारे आर्मी वाले लोग, सबने अपनी अपनी लाइफ जो है खो दी। कब खोई थी? आज से सौ साल पहले, जब वो हमें फ्रीडम दिलाना चाहते थे, हमारे लिए उन्होंने इतना सब किया ना दोस्तों। तो ये स्टेज तो हमारे देश में आके गया हुआ है, है ना। ये देखिए यहाँ पे अंकल ने कहा भी है, ये कहते हैं अंकल हमारे कि बिफोर 1921 में इन इंडिया, ठीक है। चलिए ये था दोस्तों फर्स्ट स्टेज। यहाँ पे क्या होगा, हाई बर्थ रेट होगी अगर कोई बच्चा बॉर्न हो रहा है, लेकिन दुख की बात यह है कि किसी की डेथ भी हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि आज से सौ साल पहले बहुत सारे डिसीज थे, बहुत सारी मतलब वॉर भी चलता था, आपको भी पता ही है, है ना, कितने सारे हमारे फ्रीडम फाइटर्स ने अपनी जान खोई हमारे लिए। तो बस ये वाला स्टेज तो है हमारे देश में भी आके गया हुआ है। चलिए अंकल के दूसरे स्टेज पे चलते हैं, और अंकल क्या कह रहे हैं, आओ पूरा फोकस यहाँ पे है ना भाई। Introduction of industrialization and beginning of a process of economic development, मतलब ये जो हमारे अंकल है ये कहते हैं पहला स्टेज तो था अनडेवलप्ड कंट्रीज में, अब दोस्तों ये जो दूसरा स्टेट स्टेज है ना ये डेवलपिंग कंट्रीज में, जैसे जैसे आपका जो देश है ना यार ये अपने इकोनॉमिक चीजों को डेवलप करते जाएगा, है ना, इसने इंडस्ट्री सेक्टर को डेवलप किया, इसने सोसाइटीज को, इन, इसने इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप किया, तो ये जो सेकंड स्टेज है ना ये आपको वहां देखने को मिलेगा। चलिए समझते हैं और इसको अच्छे से। Due to economic development, economic development sir कैसे पता चलेगा? अरे जब आपके देश में बहुत सारा प्रोडक्शन हो रहा है, है ना, बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो रही है, तब हम उसे एक डेवलपिंग नेशन कहते हैं, पहली बात तो, राइट। तो क्या है दोस्तों देखिए, due to economic development death rate started falling, मतलब कि death rate started falling but birth rate continue to remain high.
साथ में मेरे साथ वापस बोलो एक बार, death rate started to falling. मतलब कि सर आप ये कहना चाहते हो जो लोग हमें हमारे मतलब हमारी लाइफ छोड़ के जाते हैं, जिनकी डेथ हो जाती है, वो जो है दोस्तों कम होने लगी। मतलब सर ये कहना चाहते हो कि लोग कम मरने लगे, बिल्कुल, लेकिन जो बर्थ रेट है ना दोस्तों, लोग तो कम मरने लगे, लेकिन दोस्तों यहाँ पे नए नए बच्चे और आने लगे हमारे देश में। मतलब सर हाँ ये पॉइंट तो हम सर जनरेट समझ सकते हैं, इसलिए तो हमारा देश जो है सेकंड नंबर पे है ना Population पे, क्योंकि सर आपको भी पता है अब हमारे देश ने इतनी तरक्की कर ली है, यहाँ पे टेक्नोलॉजी भी इतना बढ़ गया है, यहाँ पे मेडिकल सेक्टर भी इतना बढ़ गया है कि जब कोई इंसान हमें जाना वाला होता है लाइक, लेकिन हमारे जो डॉक्टर्स इतने ब्रिलियंट है कि उसको कैसे तो करके बचा लेते हैं, है ना। और वही डॉक्टर्स हमारे इतने ब्रिलियंट है कि वो किसी न्यू बॉर्न बेबी को भी बहुत अच्छे से इस दुनिया में लाते हैं, है ना। तो समझ सकते हो कि नहीं वाला पॉइंट हमारे साथ कंटिन्यू हो रहा है। इसलिए दोस्तों ये कहते हैं कि जो सेकंड स्टेज है ना, ये अभी देखने को मिलता है इंडिया में। यहाँ पे लोगों की जो डेथ है बहुत कम होती है, जो कि अच्छी बात भी है, है ना। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो Population है ना, ये तो यार बढ़ता ही जा रहा है। <laughs> अब ये तो आपको पता ही है हमारे देश का Population है ना, तो बस वही बात है। इसलिए तो कहते हैं यार पूरी दुनिया के हर एक कोने में आपको एक इंडियन मिलेगा। अरे तो यही तो, यही तो वजह है, है ना। बाकी देखो यार ये कॉमर्स का लेक्चर है, कॉमर्स का सब्जेक्ट चल रहा है, आपको पता है ना मतलब Population कैसे, ठीक है। चलो यहाँ पे ध्यान दो, India is on second stage. ये कह रहा है क्या दोस्तों कि हमारा जो इंडिया है ना Population में सेकंड स्टेज पे है। कैसे सर? देखो यार दोस्तों अब हमारे यहाँ पे मेडिकल बहुत अच्छा सेक्टर हो रहा है, मतलब दिन ब दिन डेवलपमेंट होती जा रही है। देखो यार जब कोविड आया था आप ये कह सकते हो कि इंडिया में काफी ज्यादा हाल खराब हो सकता था, लेकिन अब हमारे यहाँ पे मेडिकल फैसिलिटीज इतनी अच्छी है, हमारे यहाँ पे हेल्थ सेक्टर मतलब लाइक अच्छी तो नहीं, लेकिन देखो यार दिन भर दिन वो लोग मेहनत कर रहे हैं सो दैट वो इंप्रूव कर पाए, है ना। कर रहे कि नहीं आप ही बताओ यार। तो बस ये India is on second stage, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि इंडिया बहुत जल्द थर्ड स्टेज पे आ जाएगा। बच्चा कह रहा है सर थर्ड स्टेज में मतलब फाइनल स्टेज में, तो क्या सर ये अच्छी बात है कि नहीं, प्लीज बताओ। आओ चलते हैं देखते हैं थर्ड स्टेज पे अंकल क्या कह रहे हैं हमारे। अंकल कह रहे हैं दोस्तों लो और स्टेबल Population, मतलब कि सर आप ये कहना चाहते हो कि यहाँ पे जो Population है ना ये बहुत ही नीचे आ रही है दिन भर दिन। लोगों को लगता है, लोग समझ सकते हैं कि यार Population यानी कि सिर्फ और सिर्फ मतलब फैमिली को ग्रो करना ही हमारा अल्टीमेट एम नहीं होना चाहिए, हमारा अल्टीमेट एम होना चाहिए हम एक हैप्पी लाइफ, एक हैप्पी फैमिली के साथ जिए। देखो मैंने बहुत बड़ी बात कही है, चलिए पहले इस पर ध्यान देते हैं। थर्ड स्टेज दोस्तों हमें कब देखने मिलेगा? जब एक रैपिड ग्रोथ हो रही है आपकी इकोनॉमी में, मतलब जब आपका एक नेशन है ना यार वो डेवलपिंग नेशन से एक डेवलप नेशन की ओर बढ़ रहा है। क्या बात कर रहे हो सर? हाँ हाँ देखिए results in spread of education and better livelihood. Livelihood कैसे बढ़ेगा आपका? आपको एक बेटर एजुकेशन कब मिलेगी? बच्चा कह रहा है सर तब ना जब हमारे देश में मतलब लाइक हेल्थ सेक्टर जो है, एजुकेशन सेक्टर जो है, जैसे हम कहते हैं कि यार हमारे जो देश के लोग हैं ना बाहर जाके पढ़ते हैं, क्यों ना वो इंडिया में ही पढ़े, क्यों नहीं पढ़ सकते यार? हमारे देश का भी जो एजुकेशन सेक्टर है वो कितना अच्छा है। जब ऐसा होने लग जाएगा है ना, जो अब हमारे देश में होने लगा है, आपको भी पता है हमारा देश जो है कितने आगे कितना जल्दी बढ़ते जा रहा है, है ना। तो गाइस आपको भी क्या करना है यार, आपको भी मेहनत करनी है हमारे देश को एक सुपर पावर नेशन बनाने में, करोगे कि नहीं? ठीक है, चलिए बात की बात थी ये तो। वैसे ही देखिए ये पॉइंट हमारे जो अंकल है तो हमारे कौन, हुवर अंकल, हुवर अंकल क्या कहते हैं कि ये जो जितने भी डेवलप, डेवलप्ड कंट्रीज है ना हमारे दुनिया में, जितने भी डेवलप्ड कंट्रीज है।
उनमें थर्ड स्टेज देखने को मिलता है। ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, चलिए। Both death rate and both birth rate are tend to decline. मतलब कि दोस्तों ये थर्ड स्टेज एक थर्ड स्टेज, क्या बोल रहा हूं मैं यार, सुनो मेरी बात। थर्ड स्टेज एक ऐसा स्टेज है कि यहाँ पे दोस्तों जो कंट्रीज है ना, ये लोग Population को ध्यान में रखते हुए काम करते हैं और मेक श्योर करते हैं कि जो उनके प्यारे प्यारे देशवासी हैं वो उन्हें छोड़ के ना जाए। यानी कि दोस्तों birth rate and death rate वो लोग अच्छे से मैनेज करें, कुछ ऐसी फैसिलिटीज लाए, एक ऐसा मतलब सबको अवेयरनेस क्रिएट करते हैं, है ना। तो इसके लिए तभी एक कोई नेशन है जो थर्ड स्टेज में आ पाएगी। जैसे यार दोस्तों आपको भी पता है, जब हम कोई एक डेवलप नेशन की बात करते हैं तो हमारे दिमाग में यूएसए आता है, अमेरिका आता है, तो वहाँ पे क्या है दोस्तों, वहाँ पे थर्ड स्टेज, वहाँ पे Population भी एकदम ज़्यादा नहीं है, मतलब है कोई बात नहीं, लेकिन दोस्तों वहाँ पे अगर Population ज़्यादा भी है तो उनके पास उतनी अच्छी फैसिलिटीज़ भी है, तब कोई नेशन आएगी थर्ड स्टेज में। तो ये जो हमारा अंकल है ये कहते हैं कि जो इंडिया है ना ये भी बहुत जल्द थर्ड स्टेज में आने वाला है। तो यार गाइस क्या कहते हो, एक डेवलप नेशन बनाने का है कि नहीं अपने आप को, है ना। बाकी देखो यार, मैंने पता है एक वीडियो देखी थी Instagram पे, यही ऐसे ही मतलब घुमा रहा था रील्स, है ना, तो मैं वहां पे एक वीडियो देखा, एक जर्नलिस्ट है, वो एक आंटी को पूछते, आउट ऑफ बॉक्स है, सीए वाला लेक्चर हो गया, मेरी बात तो सुनने, लेकिन वो आंटी को कहते हैं कि आपको मतलब कितने बच्चे अच्छे लगते हैं। तो मतलब इंटरव्यूअर जो है जर्नलिस्ट, उसने पूछा कि आपको तीन बच्चे अच्छे लगेंगे क्या? वो जो आंटी है वो तो क्या कहती है, वो आंटी कहती है अरे तीन से क्या होता है, कम से कम पंद्रह बच्चे तो होने ही चाहिए। <laughs> तो मतलब तुम समझ रहे हो हमारा जो देश है, तो यही जो थोड़े से वो मैंने देखा, मुझे ऐसा लग तो नहीं रहा था कि वो एकदम पढ़े लिखे, मतलब मेरा जज जजमेंट तो ऐसा नहीं देना चाहिए, किसी को भी देख के जज नहीं करना चाहिए, हाँ, लेकिन उनके बातों से उनका जो भी मानना था उनको ऐसा सुन के लग रहा था यार इनको थोड़ा सा अवेयरनेस क्रिएट करना पड़ेगा इनके लिए, है ना। वो कहते थे कि यार अगर कोई लेडी है तो उसके एटलीस्ट पंद्रह बच्चे होने चाहिए। देखो सुनने में कितना सा मतलब इम्प्रैक्टिकल भी लग रहा है, और पता नहीं वो लेडी का तो क्या ही हाल होगा अगर इन, मतलब ये रियलिटी में अगर ऐसी बात करें तो, है ना। तो दोस्तों हमें ये सब चीज़ों को कंट्रोल करना है, हमें एक अच्छी फैमिली प्लानिंग करनी है, जो भी मतलब ये लेक्चर है ना, सुनो अच्छे से मैं क्या कह रहा हूँ, हमें एक अच्छा फैमिली प्लानिंग करना है, मेक श्योर करना है कि हमारे जितना भी नए बॉर्न बेबीज आए, हाँ कोई भी कोई भी जिधर भी आपके सराउंडिंग में, वो एक अच्छी लाइफ जिए, है ना, उनके पास एक अच्छा मेडिकल फैसिलिटीज हो, है ना। तो बस वही है यार, तो ये जो अंकल थे हमें ये कहना चाहते हैं। बाकी देखो यार एग्जाम रिलेटेड अगर हम बात करें तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन वर्स्ट सिनेरियो के लिए हम आपको तैयार कर रहे हैं, है ना। तो कोई भी अगर बच्चा है जो इस टॉपिक को मिस करना चाहता है या छोड़ना चाहता है, बोला अरे यार यहाँ तो एग्जाम में नहीं बनेगा, मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूंगा, देखिए कितना मिनट, बाईस मिनट का वीडियो है यार ये, बाईस मिनट का वीडियो तो आप देख सकते हो ना, देखोगे कि नहीं? एग्जाम से पहले इसको एक बार देख लेना अगर आपको लगता है कि यार कोई भी वर्स्ट सिनेरियो से आपको बचना है तो, है ना। क्योंकि देखो ये बहुत आसान सा टॉपिक है, लेकिन बच्चे इसमें घूम जाते हैं, क्योंकि मैंने आपके जो मटेरियल है उसको मैंने भी रीड करा, थोड़ा सा मतलब और बेटर एक्सप्लेनेशन वहाँ पे हो सकता था, बट उनने भी नहीं करा, पर कोई बात नहीं ना, हम हैं यहाँ पे। क्या करना है आपको, कोई डाउट आ रही है? अगर आपको अच्छे से नहीं समझा, देखो यार मुझे Instagram पे आप कांटेक्ट करो सो दैट मैं आपको वॉइस के थ्रू आपका डाउट्स क्लियर करूँ, क्योंकि कमेंट सेक्शन पे ना थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है यार, जो मजा वॉइस भेज के डाउट क्लियर करने का है ना वो कमेंट सेक्शन में नहीं है यार। बाकी आपको अगर प्यार बांटना है दोस्तों तो कमेंट सेक्शन उसके लिए खुला है, है ना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है। बाकी दोस्तों मैं आप सभी से लेक्चर नंबर थर्ड में मिलूंगा, ठीक है, एकदम तैयारी में आना। लेक्चर नंबर थर्ड दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वहां से एग्जाम में हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आने वाला है। बच्चा कह रहा है सर क्या बात कर रहे हो, यही तो सुनना चाहते थे हम, ठीक है, तो लेक्चर नंबर थ्री में मिलते हैं। और दोस्तों उसको तो आपको दो बार देखना है। बच्चा कह रहा है सर क्या बात कर रहे हो, ठीक है, तैयार हो एकदम। चलो फिर दोस्तों इस लेक्चर को हम यहाँ पे एंड करते हैं यार। तब तक के लिए पढ़ाई करो, मस्ती करो, मजे करो, लेकिन दोस्तों वापस कहाँ मिलूंगा मैं, JR Tutorials के चैनल पे। चलिए फिर यार इस वीडियो को अपन यहाँ पे एंड करते हैं, अपना ख्याल रखो। चलो चलो आपका और टाइम वेस्ट नहीं करता हूँ, मैं चलता हूँ यार अभी।